Hello everyone, circle of education welcomes you. हम वोकैब की सीरीज़ कर रहे हैं, जिसमें अभी हम कर रहे हैं टाइप्स ऑफ डॉक्टर्स और उनके रूट वर्ड से नए वर्ड जो बनते हैं वो सीख रहे हैं। तो आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में बताएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे कुछ नए वर्ड्स और शुरुआत करेंगे हम ऑर्थोपेडिस्ट से। तो ऑर्थोपेडिस्ट कौन से होते हैं? ये वो डॉक्टर होते हैं जो कि हड्डियों को सही करते हैं। जिसको हड्डियों से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, कोई रोग हो, उसका जो इलाज करते हैं उसको हम बोलते हैं ऑर्थोपेडिस्ट। अस्थि रोग विशेषज्ञ इसको हिंदी में बोला जाता है। और ये जो वर्ड है ऑर्थोपेडिस्ट, ये तीन वर्ड से मिलकर के बना है। ऑर्थोस जिसकी जो रूट है वो ग्रीक है, जिसका मतलब होता है स्ट्रेट या फिर करेक्ट। पेडोस जिसका मतलब होता है चिल्ड्रन, और इस्ट का मतलब होता है एक्सपर्ट। तो पुराने समय में क्या होता था, जो बच्चे होते थे उनके अंदर ये समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिलती थी कि उनकी जो हड्डियाँ होती थी वो टेढ़ी हो जाती थी, स्पेशली जो रीढ़ की हड्डी होती थी। तो उनको ही ये डॉक्टर जो है बहुत ज़्यादा ट्रीट करते थे और इसलिए यहाँ पे पेडोस का जो है वो जिक्र है। आज के टाइम पे क्या है कि किसी को भी कोई भी हड्डी से रिलेटेड प्रॉब्लम हो तो उसका इलाज ये क्या करते हैं, ऑर्थोपेडिस्ट करते हैं। अब इसी से जो आगे वर्ड बनते हैं वो देखते हैं। ऑर्थोडोंटिस्ट यानी ऐसे डॉक्टर जो कि दांतों को सीधा करते हैं। ऑर्थोडोंटिस्ट जो है ये भी तीन वर्ड से मिलकर के बना है। ऑर्थोस जैसा कि हमने कहा इसका मतलब होता है स्ट्रेट करना या करेक्ट करना। डोंटोस का मतलब होता है टीथ और इस्ट का मतलब हुआ एक्सपर्ट, यानी ऐसा डॉक्टर जो कि दांतों को सीधा करने में, करेक्ट करने में एक्सपर्ट हो। आज के टाइम पे आपने बहुत सारे ऐसे बच्चों को देखा होगा जो दांतों में ब्रेसेस लगवाते हैं। उससे क्या होता है, जो उनकी दांतों की शेप जो होती है वो सही आकार में आ जाती है। तो इन डॉक्टर्स को हम क्या कहते हैं, ऑर्थोडोंटिस्ट। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे, कार्डियोलॉजिस्ट। कार्डियोलॉजिस्ट कौन से डॉक्टर होते हैं? जो हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम को ट्रीट करते हैं। हृदय रोगी विशेषज्ञ इनको हिंदी में बोला जाता है। तो कार्डियोलॉजिस्ट जो वर्ड है ये भी तीन वर्ड से मिलकर के बना है। कार्डिया जिसका मतलब होता है हार्ट, और ये जो रूट है ये ग्रीक है। लोगोस जिसका मतलब होता है स्टडी, और इस्ट का मतलब होता है एक्सपर्ट, यानी ऐसा पर्सन जिसने हार्ट के बारे में, हृदय के बारे में अच्छी साइंटिफिक स्टडी करी है और अब वो उसमें एक्सपर्ट है। चलिए इसी से रिलेटेड अब कुछ वर्ड पढ़ लेते हैं। कार्डियक का मतलब होता है condition refers to some malfunctioning of heart. Cardiac क्या है? एक ऐसी परिस्थिति या सिचुएशन है जहाँ पे जो हृदय जो होता है, आपका जो हार्ट होता है, उसमें जब कोई दिक्कत आ जाती है, जब कोई कमी आ जाती है, तो उस सिचुएशन को हम बोलते हैं कार्डियक। कार्डियोग्राम, इसका मतलब होता है रिकॉर्ड ऑफ हार्ट बीट, यानी हार्ट बीट की जो रिकॉर्ड होती, होता है वो हमें कहाँ देखने को मिलता है? कार्डियोग्राम में। नेक्स्ट वर्ड है कार्डियोग्राफ। जहाँ पे भी ग्राफ वर्ड यूज़ होता है वहाँ पे आपको समझ जाना है कि ये राइटिंग से रिलेटेड है। तो कार्डियोग्राफ क्या है? An instrument that produces this record, यानी जो आपके जो हार्ट की जो हार्ट बीट है उस रिकॉर्ड को जो प्रोड्यूस करता है उसको हम बोलते हैं कार्डियोग्राफ। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, न्यूरोलॉजिस्ट। न्यूरोलॉजिस्ट जो वर्ड है ये भी तीन वर्ड से मिलकर के बना है। न्यूरॉन जिसका मतलब होता है नर्व, लोगोस का मतलब स्टडी, ईस्ट का मतलब एक्सपर्ट, यानी ऐसा पर्सन, ऐसा डॉक्टर जिसने नर्व के बारे में डिटेल स्टडी करी है उसको हम बोलेंगे न्यूरोलॉजिस्ट। हिंदी में इनको बोल, बोला जाता है मस्तिष्क एवं तंत्रिका तंत्र विशेषज्ञ। आपके नर्व से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होती है उसका इलाज जो है वो न्यूरोलॉजिस्ट करते हैं। अब इसी रूट से कुछ वर्ड बनते हैं, चलिए देखते हैं। न्यूरेल्जिया, जिसका मतलब होता है acute pain along the nerves and their branches, यानी नर्व में और नर्व से रिलेटेड जो ब्रांचेस होती हैं उनमें जो अक्यूट पेन होता है, जो तीव्र पेन होता है, उस कंडीशन को बोला जाता है न्यूरेल्जिया। नेक्स्ट वर्ड है न्यूरिटिस। इसका मतलब होता है इन्फ्लेमेशन ऑफ द नर्व, यानी नर्व में जो भी इन्फ्लेमेशन होती है उसको हम बोलते हैं न्यूरिटिस। नेक्स्ट वर्ड है न्यूरोसिस। ये क्या है? एक बीमारी है। आपको नर्व से रिलेटेड अगर कोई दिक्कत है, कोई बीमारी हो गई है तो उसको हम बोलेंगे न्यूरोसिस। और वो पर्सन जो कि इस बीमारी से सफ़र कर रहा है उसको हम बोलेंगे न्यूरोटिक। तो वर्ड्स को याद करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आपको रूट वर्ड पकड़े रखना है। आपको रूट वर्ड पता होगा कि इसका मतलब क्या होता है, तो आप अपने आप कई वर्ड्स जो हैं बिना पढ़े ही आप उनकी मीनिंग को जो है वो निकाल पाते हैं। तो आज की इस वीडियो को हम यहीं कंप्लीट करते हैं। आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में बताएं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.